अस्सलाम वालेकुम जी, ये छोटा सा Dholki Vlog है। हम सब फ्रेंड्स इकट्ठी हुई थी और चलो जी Dholki Vlog की तरफ। चलें जब ढोलकी का मेकअप शुरू करते हैं। जब ये लुक मैंने इंस्टाग्राम पे शेयर की थी सबको बहुत अच्छी लगी थी, बस अपलोड करने में थोड़ी लेट इसलिए हो गई, एक तो ईमान की थोड़ी तबीयत ख़राब है, ऊपर से रिकॉर्डिंग करनी थी और फंक्शंस पे जाना था, ड्राइव भी खुद करनी थी और बच्चे दूसरे शहर आके क्रैंकी बहुत हो जाते हैं। चलो जी मैं मेकअप इधर रिमूव कर रही हूँ क्योंकि मैंने सुबह के टाइम एक शूट किया था, वो मेकअप दोबारा अब चलना नहीं था, तो शाम की ढोलकी के लिए मैं दोबारा मेकअप कर रही थी, वो पहले वाला मेकअप मैंने उतार लिया था अच्छी तरह। अब मैं यहाँ पर लेंस लगाऊंगी। ये देखिए जी, लेंस मेरे जो होते हैं ना बहुत प्रोमिनेंट नहीं होते हैं, मुझे बहुत प्रोमिनेंट लगाना पसंद नहीं है, मुझे इस तरह पसंद है बड़े नेचुरल से लगे और थोड़ी आंख बड़ी हो जाए। ये देखिए अब दोनों आंखों में फ़र्क देखें। फिर हमने कोई भी प्राइमर ले लें या सन ब्लॉक लेने, हमने अच्छी तरह वो अप्लाई कर देना। ये देखें जी, अच्छी तरह हमने प्राइमर अप्लाई कर दिया। फिर इस दफ़ा मैंने क्या किया था, फाउंडेशन के अंदर मेकअप फिक्सर ऐड किया था, ठीक है जी, मेकअप फिक्सर ऐड किया और थोड़ा सा ग्लिटर ऐड किया था, वो हाइलाइटर ऐड किया था ताकि ग्लोई फाउंडेशन में लगे। फाउंडेशन का दो पंप लिए, उसके अंदर तीन पंप डाले मेकअप फिक्सर के, थोड़ा सा हमने हाइलाइटर ऐड किया, बिल्कुल थोड़ा सा पाउडर, पाउडर वाला, उसको फिर हमने मिक्स करके अच्छी तरह अप्लाई किया। इससे क्या होगा, फाउंडेशन थोड़ी सी लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगी और थोड़ी सी ग्लोई बनेगी। फिर गीले ब्यूटी ब्लेंडर के साथ हल्का हल्का टैप करके फाउंडेशन को ब्लेंड करेंगे। आप लोगों ने इस बात का ख्याल रखना, जब फंक्शन में जाना हो एक्सफोलिएट कर लिया करें अपनी स्किन को, क्योंकि जो थोड़े से ड्राइनेस के पैचेस पड़े होते हैं, जो ब्लैक हेड्स निकले होते हैं, कोशिश करें कि नाक पे जिनके ब्लैक हेड्स है कम फाउंडेशन लगाएं, जो ब्लेंडर पे लगी रह जाएगी उसी को नाक के ऊपर हल्का हल्का लगा लें। अगर ब्लैक हेड्स के ऊपर ज़्यादा फाउंडेशन लग जाए तो ब्लैक हेड्स का जो नोक होती है ना, चूंच की तरह बाहर निकल जाती है और बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाते हैं। या अगर टाइम है तो ब्लैक हेड्स रिमूव कर ले, अगर टाइम नहीं है तो नाक पे बहुत हल्की सी एक फाउंडेशन की लेयर लगाएं। उसी ब्रश से हम आंख के ऊपर से कंसील कर लेंगे। अब आप लोगों ने मेरे आंख के ऊपर देखा कितना पिंक पिंक सा रहना शुरू हो गया, क्योंकि एक तो नींद पूरी नहीं होती, उसमें मेकअप डेली कर रही हूँ तो स्किन की ऐसी कंडीशन होती रहती है। फिर हमने क्या करना है, ब्लैक लेना है, कोई भी छोटा सा पेंसिल ब्रश, और नीचे हमने लाइनर की तरह ब्लैक अप्लाई कर देना है।
अब आप लोग देखिएगा, ये देखिए हम लोग ने बिल्कुल ब्लैक के साथ आराम से खेलना है। अब मैं इधर वीडियो को बहुत ज़्यादा एडिट नहीं कर रही, जितने टेक्स में मैंने ब्लैक लगाया है उतने टेक्स ही मैं आप लोग को दिखाऊंगी। सबसे पहले पेंसिल ब्रश के साथ ब्लैक को हल्का सा स्मोक आउट कर लिया, फिर हमने शार्प ब्रश लिया और हल्का सा लाइंस हमने क्रिएट कर दी। बिल्कुल आराम आराम से ब्लैक लेंगे और उसको डार्क करते जाएं। एकदम अगर ब्लैक को ज़्यादा करके लगा दिया जाए ना, आंख एकदम पिचक जाती है और ये भी हो सकता है कि आंख बुरी लगना शुरू हो जाए। मेरे साथ ऐसा होता है कि मैं एकदम अगर ब्लैक ज़्यादा लगा लूँ तो आंख अजीब सी बुरी लगनी शुरू होती है। स्टेप बाय स्टेप ब्लैक करती रहूँ, करती रहूँ, करती रहूँ, वो फिर इंसान देखता रहता है अब थोड़ा सा ब्लैक की ज़रूरत है, थोड़े से ब्लैक की ज़रूरत है। अच्छा, नीचे कंप्लीट हो गया। अब उसी ब्रश के साथ हमने इसको यहाँ पे वी बनाना है। ये देखिए दोनों साइड पे वी बनाएंगे। हमने we crease के अंदर सिर्फ बनाना है, क्रीज से ना ऊपर ना क्रीज से नीचे। जितनी जितनी आप लोगों की क्रीज है सिर्फ उसी में ही वी बनाना है, ताकि जब आंख खुले तो ब्लैक का जो वी है ना आंख के अंदर दब जाए, आंख के ऊपर बस ब्लैक हमने नहीं जाने देना। अब आप लोग देखें इसको हम थोड़ा सा स्मोक आउट करेंगे, बहुत हमने स्मोक आउट नहीं करना, हमने बस थोड़ा स्मोक आउट करना है, गुलाई से हटके हल्का सा तिरछाई <laughs> तिरछाई में ब्लैक चला जाए। बस आप लोग मूवमेंट्स गौर करते रहें। ये देखिए हमने सिर्फ क्रीज के अंदर फिल किया है, वी बना लिया, पूरी आंख का वी बना, नीचे ब्लैक है और उसी आंख को वी बना लिया है। अब हम थोड़ा सा उसको एक्सटेंड करेंगे और हल्का सा ब्लेंड करके एज अ लाइनर की भी शेप दे देंगे थोड़ी सी। और जब मैंने मेकअप रिमूव किया था तब मैंने मस्कारा रिमूव नहीं किया था, दिल नहीं करा था मस्कारा रिमूव करने, मस्कारा रिमूव करूँगी फिर दोबारा मस्कारा लगाऊंगी, मैंने कहा यही मस्कारा चला लेती हूँ। फिर हमने एक फ्लफ़ी ब्रश लिया और उसके कॉर्नर्स को ब्लेंड कर दिया। अच्छा, ब्लैक के साथ हमेशा ये होता है जब हमने ब्लैक अप्लाई किया हल्का हल्का अप्लाई करना है, फिर हमने ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड करना है, फिर उसको दोबारा थोड़ा सा डार्क करना है। तीन स्टेप्स होते हैं ब्लैक के, हल्का हल्का अप्लाई करके तेज़ करो, उसके बाद ब्लेंड करो, ब्लेंड करने के बाद दोबारा उसको थोड़ा सा डार्क करो क्योंकि वो पिगमेंट थोड़ा सा लाइट हो जाता है, उसको दोबारा डार्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फिर हमने लिया पिंक कलर, क्योंकि ड्रेस के अंदर पिंक मोती लगे हुए थे और मैं आपको भी ड्रेस दिखाती हूँ, तो पिंक मैंने कहा आज पिंक लगाते हैं। फिर हमने जो ये गोल सा बना हुआ है इस सिर्फ इसके अंदर हम पिंक अप्लाई कर देंगे। शॉकिंग पिंक, आप लोग पास कोई भी कलर है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये मैंने स्काईफॉल से पिंक उठाया कलर और ये जी अप्लाई कर दिया और ब्लैक के साथ थोड़ा सा ब्लेंड कर दिया। फिर यहाँ पे कोई भी आप लोग पास हाइलाइटर है, आप लोगों ने हाइलाइटर लेना है। ये देखें हमने हाइलाइटर इसको अप्लाई कर दिया। ये हम सारा काम करें हैं क्रीज़ के अंदर रह के, क्रीज़ के ऊपर अभी मैं आज कुछ भी नहीं लगा रही। क्रीज़ के अंदर ब्लैक का वी बनाया, वी के अंदर हमने पिंक लगाया और आंख के कॉर्नर पे हमने हाइलाइटर लगा लिया। अब यहाँ लास्ट स्टेप में हम दोबारा आंख के ब्लैक को हमने डार्क कर दिया है। ये देखें ये ब्लैक को डार्क करना भी बहुत ज़रूरी है, फिर पूरी प्रॉपर शेप नहीं बनती, ब्लैक लाइट हो जाएगा तो आंख थोड़ी मध्यम लगना शुरू हो जाएगी। ये जी आई मेकअप हो गया है हमारा कंप्लीट और आंख के अंदर वाइट पेंसिल भी लगानी है। ये है ड्रेस, ये ड्रेस है जी एलान का। अच्छा, एलान का अगर किसी ने सूट लेना हो, मैं यही रिकमेंड करूँगी कि आप लोग उसकी आउटलेट पे जाके लें। ऑनलाइन इनका सिस्टम बहुत बुरा है, सूट ऑर्डर करके दो दो तीन तीन महीने नहीं आता। क्वालिटी इनके सूटों की अच्छी होती है, लेकिन अगर लेना चाहते हैं तो आप लोग, मैं कहती हूँ कि इनकी आउटलेट जाके ले सबसे बेस्ट है। हमने जी ब्लश के साथ ही थोड़ी सी कॉन्टोरिंग कर दी है। ये मैंने क्रेव ब्लश लिया है ऑरेंजेस टाइप का। फिर हमने क्या करना है, कोई भी ब्राउन पेंसिल ले लें, इसके साथ हमने हल्की सी आउटलाइन कर देनी है, लेकिन आउटलाइन को मैं इतना डार्क रहने नहीं देती, मेरे मुंह पे इतनी डार्क आउटलाइन सूट नहीं करती, मैं इसको स्मच कर देती हूँ। ये देखिए फिंगर की मदद से सारा स्मच कर देना है। फिर हमने इसके दरमियान में लगाना है meriumpervaiz cosmetics का शेड अपलिफ्ट। अच्छा, ये मैट लिपस्टिक्स हैं। अगर मेरी तरह इस वक्त मेरे होंठ इतने ड्राई हुए हैं, एक तो डिहाइड्रेशन हुई हुई है, सफ़र के दौरान हो जाते हैं, कोई भी लिप बाम लाजमी लगानी है। ड्राई होंठों पे लगाएंगे वो रिज़ल्ट नहीं आएगा। ये देखें, अब हमने हल्की सी लिप बाम लगा ली, इसके ऊपर हम शेड लगा रहे हैं अपलिफ्ट। ये वाला बहुत ही प्यारा सा पिंक है, खिला हुआ सा, जिसको खिला हुआ थोड़ा सा ब्राइट पिंक चाहिए उनके लिए अपलिफ्ट है, जिनको थोड़ा खिला हुआ डल पिंक चाहिए उनके लिए डॉल शेड है। अब मैं आप लोग को थोड़ा सा इसको करीब से भी दिखाती हूँ लिप शेड क्या बना। हमने सिर्फ दरमियान में लगाई है और साइडों पे बस उसी का शेडो ले गए हैं। दरमियान को हमने पॉप आउट किया क्योंकि लिप्स दरमियान में लगाने से थोड़े बड़े लगते हैं। पप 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 किया और ये जी क्लोज़अप लिप्स का शेड है। हल्की सी ब्राउन पेंसिल लगा के दरमियान में अपलिफ्ट लगा लिए। अब बारी आती है जी बाल सेट करने की। बाल खोल लिए हैं, सेट हो गए हैं। पीछे मम्मा बैठी हुई हैं <laughs> छुप रही हैं, इन्होंने कहाँ छुपना मम्मा ने। मम्मा बैठी अनार इंजॉय कर रही थी और हम बातें कर रहे थे और मैं खड़ी हुई थी और मम्मा कहती मैं तुम्हें खड़ा देख देख के थक गई हूँ। ये जी फाइनल लुक थी और अब हम इयरिंग्स पहनेंगे। और अब मुझे वीडियो देखते देखते याद आया कि मैंने अपनी आईब्रोज़ तो बनाई ही नहीं है, बनाई होंगी तो वो क्लिप मैंने रिकॉर्ड नहीं किया। चलो जी, आईब्रोज़ तो हर वीडियो में मैंने बताया हुआ, कोई भी ब्राउन पेंसिल ले लें या ब्राउन आई शेडो से सबसे मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट ना आईब्रोज़ बनती है। कोई भी आप लोग की पैलेट में ब्राउन शेड है उसके साथ बहुत अच्छी बनती है आईब्रोज़। ठीक है जी, उम्मीद है जी आज की वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी और सारा मैंने आप लोग ड्रेस के बारे में बता दिया, मेकअप के बारे में भी बता दिया और फंक्शंस पे फाउंडेशन पे ज़्यादा फोकस करें। जितनी ग्लोई और जितनी नीट आपकी स्किन लगेगी उतना ही अच्छा आप लोग का मेकअप लगेगा। चलें जी, अपनी दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट व्लॉग आएगा अब माइयों का और माइयों का ड्रेस भी दिखाऊंगी, पिक्चर्स भी पोस्ट करूंगी, आहिस्ता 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 सब व्लॉग्स आएंगे। ओके जी, रब रखा। ये जी फाइनल पिक्चर आ गई।